शहाबुद्दीन साहब ने तो खुलेआम कहा था ना, शहाबुद्दीन साहब ने तो कहा था कि ये परिस्थितियों के नेता है। वास्तव में शहाबुद्दीन साहब की बात सत्य है, वो परिस्थितियों के नेता हैं। वास्तव में ये अपने दम पे एक बार भी मुख्यमंत्री बन के दिखाए ना। प्रधानमंत्री का जो सपना देख रहे हैं, उनको सपना दिख रहा है प्रधानमंत्री की कुर्सी का, और तेजस्वी देख रहे हैं मुख्यमंत्री की कुर्सी का। ये दोनों लोग कुर्सी के फेरा में बिहार को बर्बाद करने के, आप डरने वाले लोग नहीं हैं। बिहार का कोई व्यक्ति नहीं डरने वाला है। आपके आप सब डर भय खत्म हो गया। चाहे आप गोली चलाइए, बंदूक चलवाइए अपने विधायकों से, चाहे किसी को जेल में बंद करवाइए, लोग डरने वाले नहीं है। ना पत्रकार डरेंगे, ना बिहार का नागरिक डरेगा। लालू जी का एक समय था जब जंगल राज वन कायम किया उन्होंने, उस समय कोई पत्रकार जो किसी लालू जी के खिलाफ लिखता था तो इनके बाहुबली विधायक और सांसद जाकर उसको गोली मारने का काम करते थे, उनकी अपहरण करते थे, उनके बच्चों को उठा लिया जाता था। नीतीश कुमार जी ने जिन शब्दों का आज प्रयोग किया है, जिन शब्दों का प्रयोग किया उसको बिहार ने देखा है। इंडिया नाम रखने से, इंडिया कहने से देश के लोग उनके साथ थोड़ी हो जाएंगे। हाँ? ये कहने का मतलब एंग्लो इंडिया भी आए थे हिंदुस्तान में, तो ऐसा नहीं है,
नहीं नहीं, इंडिया बना है तो कुछ ना कुछ तो मजबूती आई है ना।
कुछ मजबूती नहीं आई है। ये जी इंडी अलायंस में जितने भी घटक हैं, जो लोग हैं, वो कहीं कोई जेल में है तो कोई बेल पे है। नीतीश कुमार जी सपना देखने का अधिकार सबको है, सपना देख रहे हैं, इसी सपने के चक्कर में तो बिहार को बर्बाद कर रहे हैं। नीतीश कुमार जी जो आज घूम रहे हैं पूरे देश में, वो घूमने के लायक भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें बनाया। पूरा देश जानता है कि नीतीश कुमार जी को नीतीश कुमार बनाने वाला, बिहार का मुख्यमंत्री बनाने वाला भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता है। पूरे बिहार के लोगों ने संकल्प लिया हुआ है एक स्वर में कि नीतीश कुमार जी को बिहार से उखाड़ फेंकना है।
नमस्कार, आज मेरे साथ बैठे हैं भारतीय जनता पार्टी बिहार प्रदेश के प्रवक्ता हैं वसीम रजा साहब। वसीम रजा साहब का नाम भाजपा में देश के कई प्रदेशों में बड़ी ख्याति लब्ध नाम है और कई प्रदेशों में मंत्री भी रह चुके हैं भारतीय जनता पार्टी के। रजा साहब मेरे साथ हैं, इनसे भी बात करेंगे और देखते हैं ये किस रूप में नीतीश कुमार जी के बयान को देखते हैं और किस ढंग से जवाब दे रहे हैं नीतीश कुमार जी का। बहुत वंदन है, बहुत अभिनंदन है और बहुत स्वागत है भाई जी।
धन्यवाद बहुत बहुत आपका।
आज नीतीश कुमार का एक बयान सुबह से बड़ी चर्चा में है कि सम्राट चौधरी बिना हाथ पैर का आदमी है, बिना हाथ पैर का बयान।
देखिए, कहने का नीतीश कुमार जी आजकल क्या बोलते हैं और क्या करते हैं नीतीश कुमार जी को खुद नहीं पता रहता है। हमको ये लग रहा है कि नीतीश कुमार जी पूरे बौखलाए हुए हैं। बौखलाहट इस कारण से है कि आज बिहार से उनकी ज़मीन जो है खिसक चुकी है। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष सम्राट चौधरी जी ने जब से भाजपा की कमांड अपने हाथों में लिया है, पूरे बिहार के लोगों ने संकल्प लिया हुआ है एक स्वर में कि नीतीश कुमार जी को बिहार से उखाड़ फेंकना है, क्योंकि नीतीश कुमार जी के वजह से जो बिहार की बर्बादी हो रही है, बिहार के डेवलपमेंट को रोका जा रहा है, उस कारण से कहीं ना कहीं बिहार बहुत पिछड़ रहा है और नीतीश जी के अपने महत्वाकांक्षा के चलते बिहार बहुत पिछड़ गया है। नीतीश कुमार जी कभी राजद में जाते हैं, कभी भाजपा में आते हैं। उनको मकसद सिर्फ़ एक ही बात का है कि भारतीय सत्ता में कैसे बने रहे, कुर्सी पे कैसे बैठे बने रहे। यहाँ भी कुर्सी पे बैठना चाहते हैं, देश में भी कुर्सी पे बैठना चाहते हैं। और आज नीतीश कुमार जी ने एक बयान दिया है कि सम्राट चौधरी जी को और उनके पिताजी को नीतीश कुमार जी ने बनाया है। नीतीश कुमार जी को ये कहते हुए मुझे नहीं समझ में आ रहा किस वजह कैसे बोल रहे हैं, क्या उनके दिमाग में है, लेकिन ये पूरा देश जानता है कि नीतीश कुमार जी को नीतीश कुमार बनाने वाला, बिहार का मुख्यमंत्री बनाने वाला भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने हितों का बलिदान करके उनको मुख्यमंत्री बनाया। जब भी वो मुख्यमंत्री बने, उनका नंबर कम था, हमारा नंबर ज़्यादा था, हम बड़े भाई की भूमिका में थे, लेकिन हमने उनको पहल किया, उनको मुख्यमंत्री बनाया। नीतीश कुमार जी जो आज घूम रहे हैं पूरे देश में, वो घूमने के लायक भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें बनाया, और वो क्या किसी को बनाएँगे?
अब तो प्रधान, अब तो प्रधानमंत्री बनने जा रहा है।
देखिए, प्रधानमंत्री के लिए तो कोई वैकेंसी ही नहीं है। नीतीश कुमार जी, सपना देखने का अधिकार सबको है, सपना देख रहे हैं, इसी सपने के चक्कर में तो बिहार को बर्बाद कर रहे हो। बिहार आज कहाँ लेके चले गए? बिहार वापस गुंडा राज में आ गया, जंगल राज में आ गया, लूट, अपहरण, बलात्कार, फिरौती, यही रह गया है बिहार में।
वो तो आपको तो आपको कह रहे हैं कि बिहारवा में बिहारों में आपको पराजित कर देंगे, चालीस में चालीस ले लेंगे और एक सीट भी एनडीए गठबंधन को नहीं देंगे।
आज बिहार
आप देश की बात कर रहे हैं।
देखिए, अगर 40 की 40 वो ले लेंगे, और जो उनके साथ गठबंधन में लोग हैं, 2019 में देख लेना कौ गो सीट उनके पास रहा है। लालू यादव कितने सीट 2019 में जीत के आए हैं, वो बताए ना लालू यादव जी, तेजस्वी।
इस बार इंडिया बना है।
देखिए, इंडिया नहीं बना, इंडी अलायंस कह सकते हैं उसको। इंडी अलायंस को हम इंडिया बना लें, इंडिया नाम रखने से, इंडिया कहने से देश के लोग उनके साथ थोड़ी हो जाएँगे। हाँ, ये कहने का मतलब एंग्लो इंडिया भी आए थे हिंदुस्तान में, तो ऐसा नहीं है,
नहीं नहीं, इंडिया बना है तो कुछ ना कुछ तो मजबूती आई है ना।
कुछ मजबूती नहीं आई है। ये जी इंडी अलायंस में जितने भी घटक हैं, जो लोग हैं, वो कहीं कोई जेल में है तो कोई बेल पे है, किसी पे चार्जशीट है, किसी पे घोटाले का आरोप है, कोई जेल जाने वाला है, कोई जेल से बाहर आया है, ऐसे लोग हैं। इन्होंने एक एक सुर में, ये वो लोग हैं जो एक दूसरे की तरफ देखना पसंद नहीं करते थे। आज वो सब एक जगह बैठ के, एक साथ बैठ के रोटी खा रहे हैं, खाना खा रहे हैं। उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी जी का भय और डर है। उनके डर ने इन सबको इकट्ठा कर दिया है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने भ्रष्टाचारियों को खिलाफ, देशद्रोहियों के खिलाफ जो मुहिम छेड़ रखी है, उस मुहिम में देश का एक एक नागरिक नरेंद्र मोदी जी का हाथ मजबूत करने के लिए तैयार है। 2014 में भी मजबूती मिली उनको, 2019 में भी मिली, और 24 में इस बार हम रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल करेंगे पूरे देश में।
आज आखिर वैसी कौन परिस्थिति आन पड़ी कि नीतीश कुमार जी को नाम रख के सम्राट चौधरी के खिलाफ बोलना पड़ा कि अलबल बयान देते रहता है, उसको राजनीति में हम लाए, उसके पिताजी को राजनीति में हम लाए, उसका क्या वजूद है, उसका बात जो निकलता है बिना हाथ पैर का, बिना सिर पैर वाला होता है। नीतीश जी ने तो आज सब कुछ कह दिया, कुछ छोड़ा नहीं सम्राट चौधरी के लिए।
नीतीश कुमार जी ने जिन शब्दों का आज प्रयोग किया है, जिन शब्दों का प्रयोग किया उसको बिहार ने देखा है, बिहार के लोगों ने देखा है। किसी भी एक सभ्यता वाले व्यक्ति, सभ्याचारी व्यक्ति को, जो अनुशासन में रहने वाला व्यक्ति इन शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकता। और वो बिहार के चीफ मिनिस्टर है और सम्राट चौधरी बिहार के भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं। भविष्य उनका बहुत उज्जवल है, पूरे बिहार की जनता उनके साथ है। उसके बावजूद वो सम्राट चौधरी जी के लिए इन शब्दों का प्रयोग करना कहीं ना कहीं सम्राट चौधरी से नीतीश कुमार जी को भय होने लग गया है। नीतीश कुमार जी के सपने में भी सम्राट दिख रहे हैं, क्योंकि आज सम्राट चौधरी पूरे बिहार के सम्राट बन चुके हैं। आम जनमानस में, आम व्यक्ति में एक विजन हो गया, एक सपना बन, सोच बन रही है कि सम्राट चौधरी जो जो है बिहार के भविष्य है। बिहार को उनके मार्गदर्शन में इनसे जो कह सकते हैं ना, बिहार में जो कैंसर रूपी पार्टियाँ हैं या कैंसर रूपी नेतृत्व है, उस कैंसर से मुक्ति दिलाने का काम जो है सम्राट जी करने वाले हैं। इससे
सबसे बड़ा सवाल है वसीम राजा साहब की लंबे समय तक लालू जी बिहार में शासन किए, नीतीश कुमार जी विगत पंद्रह वर्षों से बिहार की सत्ता में काबिज हैं बतौर मुख्यमंत्री। तो ये दोनों लोग इतने लंबे समय तक बिहार के सत्ता पर अपना कब्जा जमाए रखे, लोगों पे शासन किए, अच्छा हुआ बुरा हुआ जिस ढंग से भी चलाए चलाते रहे। इन लोगों के अपने नेतृत्व पे थोड़ा सा भी भरोसा नहीं है। ये लोग अकेले चुनाव में क्यों नहीं जाते कि बार बार गठबंधन का खेल खेलते हैं? दोनों लोग अकेले क्यों नहीं जाते कभी?
देखिए, ये लोग अकेले, इनका वजूद अब खत्म हो चुका है। पूरे बिहार की जनता ने इन दोनों को बहुत अवसर दिया। जब भी इनको अवसर मिला, बिहार को लूटने का काम किया इन्होंने, बिहार के जनता को ठगने का काम किया, बिहार के लोगों के भरोसे पे खरे नहीं उतरे। और आज इनकी ये दशा हो गई है कि बिहार के लोग जो हैं इनको सबक सिखाने वाले हैं। तो जब भय आ जाता है ना, डर आ जाता है, तो ये आग और पानी का गठबंधन है, कह सकते हैं ना। तेज राजद और नीतीश ये ऐसे लोग हैं जो एक दूसरे को पीटने पिटाने पे भी उतारू रहते थे। आज वो लोग दोनों लोग एक साथ बैठे हैं तो कहीं ना कहीं उनके अंदर, दोनों के अंदर एक बहुत बड़ा भय है, जो भारतीय जनता पार्टी का भय है। उनको ये लग रहा है कि हम लोग समाप्ति की ओर है, हमारी पार्टियां समाप्ति की ओर जा रही हैं, अब बिहार से हम लोगों की छुट्टी होने वाली है। ऐसे में अनर्गल बयान देते हैं, कभी कुछ कहते हैं। पहले तो इन्होंने कह सकते हैं, कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा, इनके विधायक पिस्टल लेके हॉस्पिटल में घूमते हैं। उसके बाद पत्रकारों को पत्रकारों को जिन शब्दों का पत्रकार पत्रकार जो होते हैं या जो वही प्रेस के साथी होते हैं, अखबार और समाचार और न्यूज़ एजेंसियां जो है, लोकतंत्र के चौथा स्तंभ माना जाता है, ऐसे लोगों पे गाली गलौज, और गाली भी बहुत अभद्र शब्दों का।
पत्रकारों को गाली दिया।
मैं उस दिन पटना में मौजूद था, मेरे सामने जब वो पत्रकार आए जिनको गाली देके उन्होंने भगाया था, तो ये बहुत अफसोस की बात थी। पत्रकारों के साथ ये क्या हो रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है?
लालू जी का एक समय था जब जंगल राज वन कायम किया उन्होंने, उस समय कोई पत्रकार जो किसी लालू जी के खिलाफ लिखता था तो इनके बाहुबली विधायक और सांसद जाकर उसको गोली मारने का काम करते थे, उनकी अपहरण करते थे, उनके बच्चों को उठा लिया जाता था। आज फिर वही भय जो है ये दिखाया जा रहा है।
दिखाया जा रहा है।
पत्रकारों को गाली देने का मतलब क्या था? उनको कहा जा रहा है कि पत्रकार जो है आप सच मत उजागर करिए। पत्रकार पहले आज जो है ना, उस समय चार पांच अखबारें हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा चैनल नहीं थे, दो तीन चैनल थे।
नहीं था।
आज जो है हर गली मोहल्ले में एक पत्रकार बैठा हुआ है, जागरूक इंसान बैठा हुआ है। सोशल मीडिया का ज़माना है, यूट्यूब का ज़माना है, फेसबुक का ज़माना है। आज इनकी काली करतूतें जो है आप जैसे पत्रकार उजागर करते हैं, इसीलिए आप लोगों से भी उनको भय है, भाजपा से भी भय है, इसलिए भाजपा के खिलाफ भी ऐसे बोल रहे हैं और पत्रकारों को भी गलिया रहे हैं।
दूसरा सवाल है वसीम राजा साहब आपसे कि कहा जा रहा है कि सम्राट चौधरी एक बयान दिए थे, उस बयान में वो कह दिए थे कि जन जातिगत जो जनगणना हुआ है, इस जनगणना में माई समीकरण के अर्थात यादव और मुस्लिम को ज़्यादा दिखा दिए हैं मुख्यमंत्री जी, इसमें उनका साजिश है। इसी बात को लेकर के आग बबूला हो गए थे मुख्यमंत्री जी और भड़क गए।
देखिए, जातीय जनगणना पे मैं एक बात कहूँगा कि जातीय जनगणना का रिजल्ट जिस दिन आया उस दिन से ही पूरे बिहार के सभी जातियों में, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे ओबीसी के लोग हो, दलित हो, अगड़ा हो, पिछड़ा हो, सभी में असंतोष का माहौल है। किसी को लग नहीं रहा, कई लोग आके कह रहे हैं हमारे घर तो आए ही नहीं है, गन्ना हमारी कब हो गई, ऐसा ऐसा माहौल वो बता रहे हैं लोग। और वास्तव में ये जो गन्ना जो है, हम ये कह रहे हैं कि ये गन्ना नहीं हुआ, जातीय जनगणना नहीं हुआ, इसको सर्वे कहेंगे। और हम क्या कहेंगे, इन्होंने अपने चीफ सेक्रेटरी का बयान जो था, कल ही का बयान है, चीफ सेक्रेटरी साहब का बयान आया है कि हमने जो ये, ये जो जातीय जो सर्वे आया है, सर्वे जो वैज्ञानिक तरीके से आया है, तो चीफ सेक्रेटरी आके बयान दे रहे हैं कि सर्वे जो है सर्वे हुआ। सर्वे और गणना में अंतर होता है। आप लोग पत्रकार सर्वे किसे कहा था? सौ लोगों के बीच गए, सौ लोगों की जातियां पूछी गई, उसमें से एवरेज निकाल के हम लोग उसको सर्वे करते हैं। गणना का मतलब ये होता है हर दरवाजे पे जाना, हर परिवार की गिनती करना। तो इनके चीफ सेक्रेटरी कह रहे हैं सर्वे हुआ है, और ऊपर से इनके डीजीपी साहब धमका रहे हैं कि अगर कोई आदमी ऐसा बोलेगा तो ठीक नहीं होगा। ये सरकार के लोगों से, सरकारी तंत्र से भी डराने का काम कर रहे हैं। अब डरने वाले लोग नहीं हैं, बिहार का कोई व्यक्ति नहीं डरने वाला है। आपके आप सब डर भय खत्म हो गया। चाहे आप गोली चलाइए, बंदूक चलवाइए अपने विधायकों से, चाहे किसी को जेल में बंद करवाइए, लोग डरने वाले नहीं है। ना पत्रकार डरेंगे, ना बिहार का नागरिक डरेगा एक भी।
इंडिया से आप लोग डर रहे हैं कि नहीं बिहार
इंडिया इंडिया इंडियन मत कहिए ना, इंडी कहिए, इंडिया नहीं, इंडी अलायंस। इंडिया अलायंस में भय कौन, किस कौन, डर तो उन लोगों का है। डर क्यों है? डर डर अगर डर रहता तो हम लोग इस तरह निश्चिंत नहीं रहते। लोकसभा का चुनाव बहुत नज़दीक है, आने वाले वक्त में नीतीश कुमार जी को समझ लग जाएगा। 40 की 40 सीटें भारतीय जनता पार्टी बिहार से जीत के नरेंद्र मोदी जी के झोली में समर्पित करने जा रही है। और उसके बाद बिहार के विधानसभा में एक प्रचंड बहुमत के साथ बिहार में हम सरकार बनाएंगे। और उस समय जो भी लोगों के साथ, जिस समाज के साथ अन्याय हुआ है, हर समाज के हर व्यक्ति को न्याय मिलने का मिलेगा, किसी भी व्यक्ति के साथ अन्याय नहीं होगा। और सब पत्रकार बंधुओं को हम कहते हैं कि हमारी जहाँ सरकार है, हमने पत्रकारों को स्वतंत्र कर रखा है, आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, पत्रकारों को गलियाने का काम हमारी सरकार नहीं करेगी।
दारूबंदी में कितना अंक देंगे, सौ में कितना अंक देंगे आप बिहार सरकार?
सौ में जीरो, दारूबंदी में सौ में जीरो है बिहार। जीरो इसलिए है कि जब से शराबबंदी हुई है, नाम की शराबबंदी हुई है, हर गली हर मोहल्ले में शराबबंदी में शराब मिल रही है, फोनों पे लोग के घरों में शराब पहुंच जा रहा है। और एक सबसे बड़ी विडंबना ये है कि शराब तस्कर जो है वो फल फूल रहे हैं और जो व्यक्ति शराब पी ले रहा है उसको उठा के जेल में भेज दिया जा रहा है। कहीं ना कहीं सरकार के मंत्रियों के और सरकार के सह पे ये शराब का गोरख धंधा बिहार में चल रहा है और जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत हो रही है, लोग मर रहे हैं लगातार।
नीतीश जी तो बहुत दिन पहले उनका एक बयान आया था और उसमें वो बोले थे कि किसी भी थाना क्षेत्र में अगर कहीं शराब बरामद कर लिया जाता है तो वहाँ के थाना प्रभारी को सस्पेंड कर दिया जाएगा। दो साल पहले बयान आया था।
आप आप ये बताइए, आप लोग बराबर खबरों में दिखाते हैं, रोज पुलिस के पास एफआईआर होती है कि शराब रोज पकड़े जा रहा है, पकड़ा जा रहा है, कैसे हो रहा है? शराबबंदी है तो शराब कैसे मिल रहा है? होम डिलीवरी है ना, एक एक बच्चा बच्चा जानता है होम डिलीवरी है शराब का। नीतीश जी लग रहा है ना, नीतीश जी सपने में रह रहे हैं, नीतीश जी जाग नहीं रहे हैं, उनको बिहार नहीं दिख रहा है, उनको दिख रहा है घर घर देश प्रदेश प्रदेश घूम के अपने कुर्सी प्रधानमंत्री के जो सपना देख रहे हैं, उनको सपना दिख रहा है प्रधानमंत्री की कुर्सी का, और तेजस्वी देख रहे हैं मुख्यमंत्री की कुर्सी का। ये दोनों लोग कुर्सी के फेरा में बिहार को बर्बाद करने पे लगे हुए हैं।
पटना वाला मीटिंगवा में तो लालू जी राहुल गांधी को कह दिए कि आप दुल्हा बन जाइए और बाराती हम लोग बन जाते हैं।
देखिए लालू यादव जी क्या कहते हैं, वही तो हम कह रहे हैं ना, नीतीश कुमार जी ने घूम घूम के घूम घूम के ये गठबंधन बनाया। नीतीश जी को बहुत विश्वास था कि इसका संयोजक जो हमको बनाया जाएगा, लेकिन जैसे इसकी पहली बैठक हुई कुछ लोग उसमें नाराज हो गए, दूसरी में अलग लोग मुंबई अलग लोग नाराज हो गए, हर जगह तो लोग नाराज हो गए, भाग रहे हैं। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भाग जाता है, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस से भाग भाग जा रहा है। और स्थिति ये है कि कोई कहता है कि ममता दीदी को बनाइए प्रधानमंत्री का उम्मीदवार, कोई राहुल गांधी को कह रहा है। फिर संयोजक बनाने की बात हुई तो एक संयोजक होता है, और वहाँ पे बहुत भारी संग कई संयोजक बन गए। तो नीतीश कुमार जी को तो उन्होंने मुंह नहीं लगाया, इंडिया अलायंस ने तो मुंह नहीं लगाया। वास्तव में नीतीश कुमार जी पे कोई भरोसा नहीं करना चाहता है। चाहे
लालू जी भी दुल्हा नहीं मानते हैं,
लालू जी तो कभी नहीं माने हैं, ना लालू जी माने हैं, ना उनके विधायक मानते हैं, ना उनके कोई जनप्रतिनिधि मानता है, ना कोई उनको तेजस्वी मानते हैं।
शहाबुद्दीन साहब भी नहीं मानते थे।
शहाबुद्दीन साहब ने तो खुलेआम कहा था ना, शहाबुद्दीन साहब ने तो कहा था कि ये परिस्थितियों के नेता हैं। वास्तव में शहाबुद्दीन साहब की बात सत्य है, वो परिस्थितियों के नेता हैं। वास्तव में ये अपने दम पे एक बार भी मुख्यमंत्री बन के दिखाए ना। नीतीश कुमार जी को इतना ही भरोसा है कि हम जो है हमने पंद्रह साल में बहुत अच्छा किया है बिहार के लिए, तो अकेले लड़े बिहार में चुनाव, आए अकेले चालीस सीटों पर लड़े चुनाव अकेले, दम है तो लड़े ना।
शहाबुद्दीन साहब का वही बयान उनको जो है उनके लिए घातक।
अब देखिए शहाबुद्दीन साहब के को बयान जो घातक बना, पूरे बिहार को पता है क्या क्या हुआ है। आज भी शहाबुद्दीन साहब का जो परिवार है पिस रहा है और वहाँ जिन पार्टी जिस पार्टी के लिए उन्होंने खून पसीना बहाया, आज वो पार्टी उनको नहीं पूछ रही है। आज उस उस पार्टी में उस परिवार का कोई रिस्पेक्ट नहीं है, कोई इज़्ज़त नहीं है उस परिवार का। ये कहीं ना कहीं राजद के अंत का काल है। मुसलमानों ने अपने खून पसीने से राजद को सींचा था, लेकिन आज जो राजद जो है मुसलमानों से दूर हो गई है और मुसलमान जो है भारतीय जनता पार्टी की तरफ़ अग्रसर है। आने वाले वक्त में बिहार का मुसलमान जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा नज़र आएगा। आप देखिएगा कि लालू यादव की, लालू यादव की पार्टी और तेजस्वी यादव के जितने उम्मीदवार होंगे उनमें से एक भी उम्मीदवार जीत जाएगा तो आके आप मुझसे पूछ लीजिएगा।
वो तो चैलेंज कर रहे हैं और बाजी लगा रहे हैं कि 40 में 40 ले जाएँगे, दांत खोदने के लिए एगो एनडीए गठबंधन को नहीं देंगे।
हम भी कह रहे हैं ना, लालू यादव जी और तेजस्वी यादव जी, राबड़ी यादव जी, मीसा यादव जी और उनकी धर्मपत्नी भी हो सकती है कहीं से, तेजस्वी जी की धर्मपत्नी भी कहीं से उम्मीदवार हो जाए, ठीक है। ये सारा कुनबा लग जाए, लालू परिवार पूरा लग जाए और कोई सीट जीत के दिखा दे तो आके हमसे पूछ लीजिएगा, हम भी यहीं हैं बिहार में।
चलिए, वसीम राजा साहब हैं और भारतीय जनता पार्टी के बिहार प्रदेश के प्रवक्ता हैं। आज पटना में इनसे मुलाकात हो गई है। इनका कहना है कि 40 में 40 सीट जो है एनडीए गठबंधन जीत करके जाएगा और जो नव गठित इंडिया गठबंधन है उसका खाता नहीं खुलेगा बिहार में। और सम्राट चौधरी को लेकर के नीतीश कुमार ने जो बयान दिया है उस बयान पर भी कड़ा प्रहार करते हुए इन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जी अपना मानसिक संतुलन खो दिए हैं और कब किस व्यक्ति के लिए किस रूप में और कौन सा बयान दे देंगे कोई गारंटी नहीं रहती है। हम लोग नीतीश कुमार के बयान को कोई अहमियत नहीं देते हैं। नीतीश कुमार क्या बोल जाते हैं इसको हम लोग न सुनना पसंद करते हैं और न देखना पसंद करते हैं। बाकी आप मुझे मेरे चैनल पर देख रहे थे, वसीम राजा साहब के बयान से आप कितने प्रभावित हैं कमेंट बॉक्स में जाएंगे बताएंगे जरूर, मुझे आपकी प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा रहेगी। तब तक के लिए नमस्कार।